हेलो फ्रेंज, वेलकम से खुबसूरत वर्ल्ड टूटपेस्ट केवल दातों को ही नहीं बल्कि आपके चेहरे को भी सफेद करने में आपकी काफी हल्प कर सकता है यह स्कीन रिलेटेट कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स है जिन से चुटकार दिलाने में आप काफी मदद कर सकता है जैसे मुहासे, काले दब्बे, गहरे दब्बे या फिद जूरिया इन सबी समस्याओं के लिए आप टूटपेस्ट की मदद ले सकती है या बहुत ही कारागार है इसके साथ साथ तूटपेस्ट ना केवर महिलाओं बलकि पुर्शों की तूचा के लिए भी काफी हल्पफुल है तूटपेस्ट आपकी तूचा की रंगत को सुधानने में काफी सहायक है तूटपेस्ट में कई जैसे गुडवक तक तत्व मौजून होते हैं तूटपेस्ट में काफी मदगार हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको बताओंगे कि तूटपेस्ट कीस तरह से आपकी चहरे से रिलेटेड समस्याओं को कम करने में आपकी हल्प कर सकता है तोचा को कूरा करने के लिए टूट पेस्ट एक उत्तम घरेलू उपचार है इसके लिए आपको सिफ इतना करना है कि एक टेबल स्पून टूट पेस्ट में थोड़ा सा निंबू का रस मिलाना है इसे अपने चेहरे पर लगाना है इससे आपकी रंगत काफी अच्छी हो है जब भी मुहा से आए तो उन पर फोड़ा सा तूट पेस्ट लगा कर सो जाए अगली सुबा मुहा से सूखे हुए दिखाई दिंगे और आपके चेहरे पर कोई दाग भी नहीं होगा तूट पेस्ट की सहायता से आप तुचा के दाग धबो को भी दूर कर सकती है तूट पेस्ट की हेल प्ले सकती है इसके लिए तूट पेस्ट को जूरियों वाले अस्थान पर लगा कर रात भर के लिए छोड़ दे अगले दिन धूले इससे स्किन टाइट होती है जिससे दूरियां तीरे अपने आप कम हो जाएंगी अगर आपके फेस पर काले धब्बे हैं त इसके बाद सुखने के बाद इसे छुडा लें यह आपके चेहरे से धब्बो को धीरे-दीरे कम करने लगएगी अगर आपके फेस पर बलाइक हैस्ट हैं तो तूट पेस्ट की मस्दद से आप उन ब्लाइक हैट्स को आसाठा सकती हैं जिसके लिए आप तूट पेस्ट वर्डेश्रे के लिए भी तूट्पेस ? काफी बड़ करता है नीमबूं नमक शक्र मिषणर में थोड़ा सा तूट्पेस ? इसे अपने चेहरे के ? चेहरे में पर नमक झाइब mould खु足 Saxمة , और इस मिष्णर को सूखने के लिए चौड़ दें यह आपकी skin से oil को निकाल करके आपकी skin को dry बनाएगा तो यह रही कुछ छोटी छोटी tips जिनकी मदद से आप अपने skin से दाग, धबे, मुहासो को कम कर सकती है आपको यह tips कैसी लगी मुझे comment करके जरूर बताए इसके साथ ही साथ और भी ऐसी ही अच्छी जानकारियों के लिए आप हमारी website खुबसूरत world पर विजिट करें जहां आपको beauty, fashion related काफी सारी problems का solution मिलेगा जिसके links आपको description में मिल जाएंगे मेरी आज की इस वीडियो को like करना ना भूले साथ ही साथ हमारे चैनल को subscribe भी जरूर करें Thank you